हेलो दोस्तों, इस video में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप अपने Aadhar Card का जो अपडेट रिक्वेस्ट है उसको कैसे डिलीट कर सकते हैं, यानी कि cancel कर सकते हैं। तो video में लास्ट तक बने रहना है आपको। चलिए हम आपको दिखाते हैं कि कैसे आप अपने Aadhar card update request को डिलीट कर सकते हैं। आपको एक बात बता देती कि यदि आप सोच रहे हो कि आपने Aadhar card update request लगाया है, यानी कि आपने Aadhar card अपना अपडेट कराया है और आप सोच रहे हैं कि आपका Aadhar card जो है अपडेट नहीं हो पा रहा है, ऐसे पड़ा हुआ है पेंडिंग में, तो आप उसको सोच रहे हैं कि हम उसको डिलीट करके या cancel करके फिर से दोबारा से अपडेट कराएं, तो ऐसा नहीं है। जो आपका Aadhar update request जो सक्सेसफुल हो चुका है, यानी कि जिसका आप पेमेंट कर चुके हैं, वो अपडेट रिक्वेस्ट यहाँ पर डिलीट नहीं होगा। यहाँ पर आप उसी अपडेट रिक्वेस्ट को डिलीट कर पाएंगे जो कि आपका पेंडिंग पड़ा हुआ है। यानी कि आप अपना Aadhar card update करने के लिए वहाँ पर उस साइट पर जाते हैं और वहाँ पर पूरा डिटेल भरने के बाद से आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुल नहीं हो पाता है। आप पेमेंट यदि नहीं करते हैं वहाँ पर, तो आपका जो Aadhar Update है वो पेंडिंग में पड़ जाता है वहाँ पर, और उसको पेंडिंग में पड़ने की वजह से आप दोबारा से वहाँ पर Aadhar Update करने के लिए जाएंगे तो आपको वहाँ पर एरर प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। वहाँ पर दोबारा से आप अपने Aadhar card को अपडेट नहीं कर पाएंगे तब तक जब तक कि आप pending update request को डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो कैसे pending update request को डिलीट करना है, इस video में हम आपको आगे दिखाने वाले हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर जो Aadhar update request सक्सेसफुल हो चुका है उसको आप डिलीट नहीं कर सकते हैं, उसके लिए आपको इंतज़ार करना ही है। अब जितने दिन में वह अपडेट आपका हो जाए, यहाँ पर सिर्फ pending update request को ही आप डिलीट कर सकते हैं। तो video को लास्ट तक वॉच करना है। स्टेप बाय स्टेप हम इसमें आपको सभी जानकारी देने वाले हैं, क्योंकि आप यदि थोड़ा सा भी स्किप करते हैं तो हो सकता है कि आपको video समझ में न आए। तो चलिए हम video आगे कंटिन्यू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं काशीनाथ यादव, आप देख रहे हैं YouTube channel Kashinath Yadav Official। तो चलिए हम आपको लेकर के चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। मोबाइल के स्क्रीन पर आने के बाद से हम यहाँ से अपने मोबाइल में गूगल को ओपन करेंगे। गूगल को ओपन करने के बाद से सर्च बार में हम टाइप करेंगे यहाँ पर U I D A I dot G O V dot in. Search करने के बाद से हम यहाँ से इसको सर्च करेंगे और उसके बाद से हमको पहले नंबर पर यह वेबसाइट मिल रही है U I D A I dot G O V dot in. तो हम इसको यहाँ से ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए चलिए हम वेबसाइट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद से हमारे सामने लैंग्वेज चूज करने का ऑप्शन आया, तो हम यहाँ से इंग्लिश पे क्लिक कर देंगे। इंग्लिश पे क्लिक करने के बाद से यह अब हमारे सामने सर्च हो रहा है। सर्च होने के बाद से आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने एक ऐसा पेज ओपन होकर के आ जाएगा। हम इसको यहाँ से कट कर देते हैं। ऐसा पेज ओपन होने के बाद से हम थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे। थोड़ा सा ऊपर यहाँ से स्क्रॉल करेंगे। थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करने के बाद से हमारे सामने यह ऑप्शन आ जाएगा।
अपडेट आधार का ऑप्शन आ रहा है पहले नंबर पर, तो यहाँ पे हमको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद से हमारे सामने ऐसा इंटरफेस एक नया ओपन हो जाएगा। ऐसा पेज आने के बाद से हमको ऊपर स्क्रॉल करना है। ऊपर स्क्रॉल करने के बाद से आप देख सकते हैं हमें ऑप्शन मिलता है यहाँ पर update address in your Aadhaar, update demographic data, check status. तो इस पर हमको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद से हमारे सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होकर के आ चुका है। तो यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद से हमारे सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर हमको अपना आधार नंबर टाइप करना है। तो चलिए हम अपना आधार नंबर ऊपर यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। आधार नंबर टाइप करने के बाद से हम नीचे यहाँ पर एंटर एबो कैप्चा के स्थान पे यहाँ पर हम अपना कैप्चा टाइप कर लेंगे। यदि आपका कैप्चा समझ में नहीं आ रहा है तो ये इसके राइट साइड में जो तीर का आइकन दिख रहा है गोल में, इस पर क्लिक करके इसको रिफ्रेश करके दोबारा से दूसरा कैप्चा यहाँ पर भर सकते हैं। चलिए हम कैप्चा यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। कैप्चा टाइप करने के बाद हम यहाँ से सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद से हमारे उस नंबर पे एक ओटीपी जाएगा जिस नंबर पे हमारा आधार रजिस्टर्ड होगा। तो हमारे नंबर पर ओटीपी आ चुका है, हम ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। ओटीपी हम टाइप कर चुके हैं। ओटीपी टाइप करने के बाद से हम लॉगिन पे यहाँ से क्लिक कर देंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद से हमारा जो है आधार यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। आधार को लॉगिन करने के बाद से अब हमें यहाँ पर अपने aadhar update request को डिलीट करना है जो कि पेंडिंग पड़ी हुई है, क्योंकि जो अपडेट रिक्वेस्ट हमारा सक्सेसफुल हो चुका है यानी कि उसका पेमेंट हो गया है, वह डिलीट नहीं होने वाला है, cancel नहीं होने वाला है। लेकिन जो पेंडिंग में छूट गया है उसकी वजह से हम दोबारा अपने आधार को अपडेट नहीं कर पाएंगे जब तक कि उसको हम डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो उसको आधार को अपडेट करने से पहले हमको इस पेंडिंग aadhar Update को डिलीट करना होगा। उसके लिए हम ऊपर स्क्रॉल करेंगे। ऐसे ऊपर स्क्रॉल करने के बाद से आप देख सकते हैं नीचे जो है यहाँ पर हम आ चुके हैं। अब यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है रिक्वेस्ट का। तो रिक्वेस्ट में आप देख सकते हैं हमारा एक यहाँ पर aadhar Update शो हो रहा है। तो इस अपडेट के ऑप्शन पे हम यहाँ से वेरिफिकेशन स्टेज का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पे हम क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद से हम चलिए इसको ऊपर स्क्रॉल करते हैं। ऊपर स्क्रॉल करने के बाद से आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो चुका है। वेरिफिकेशन स्टेज पर आकर ये रुक गया है। तो यह जो है हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। तो ये रिक्वेस्ट जो है डिलीट या cancel नहीं होगी। इसमें आप वही कर सकते हैं कि दोबारा से जा कर के आप आधार सेंटर से अपडेट करवा सकते हैं।
बाकी इसके लिए इंतज़ार करना ही पड़ेगा। लेकिन आप देख सकते हैं ये मार्च के तीसरे महीने का है, हमारा जो अपडेट है अंडर प्रोसेस में पड़ा हुआ था, लेकिन अभी तक अंडर प्रोसेस ही यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये हमारा अपडेट जो है कंप्लीट नहीं होगा, इसकी वजह से हमने काफ़ी दिन इंतज़ार किया लेकिन नहीं हुआ। हमने दोबारा इस पर जा करके फिर से आधार सेंटर से अपडेट करा लिया, हमारा नाम जो है अपडेट हो गया। बाकी ये वाला जो है अभी तक अंडर प्रोसेस में ही देखने को मिल रहा है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर हमको डिलीट किसको करना है, डिलीट हमें उसी को करना है जिसका ये पेमेंट स्टेज जो है कंप्लीट नहीं हुआ है। ड्राफ्ट स्टेज पर ही वो अभी अटका हुआ है, यानी कि हम अभी उसमें पता एड्रेस वगैरह डाले हैं और वैसे ही छोड़ दिए हैं, तो वो फिर पेंडिंग में पड़ जाता है। या तो आपको उसको यहाँ से आकर के रिविज़न पे क्लिक करके उसको या फिर से कंप्लीट करना होता है, पेमेंट कंप्लीट कीजिए उसमें भर के उसी अपडेट को कंप्लीट कीजिए, या फिर यहाँ पर आने के बाद से आपको डिलीट पे क्लिक करना पड़ेगा। डिलीट पे क्लिक करने के बाद से डिलीट पे क्लिक करने के बाद से चलिए हम आपको दिखाते हैं और क्या करना पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हैं डिलीट पर क्लिक करने के लिए आपको यहाँ पर डिलीट का जो बटन है वो यहाँ पर शो हो रहा होगा, ब्लर शो नहीं होगा। और यहाँ पर रिज्यूम का जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पर शो हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ड्राफ्ट स्टेज कंप्लीट है, पेमेंट स्टेज यहाँ पर बाकी रह चुका है। तो जब ये पेमेंट स्टेज इस पर कंप्लीट नहीं हुआ है तो ये पेंडिंग में फंस चुका है। अब पेंडिंग में है तो या तो आप इसको रिज्यूम कीजिए, यानी कि फिर से इसको कंप्लीट कीजिए, या फिर यहाँ डिलीट के ऑप्शन पे आकर के आप इसको डिलीट कीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर payment for the request is pending, please click on the resume button to make the payment and submit the request. यानी कि आप यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल करके या तो इसको कंप्लीट कीजिए या फिर इसको डिलीट कीजिए। जब तक डिलीट नहीं करेंगे तब तक ये यहाँ पर दोबारा से आप अपडेट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको डिलीट पे क्लिक करना है। डिलीट पर क्लिक करने के बाद से आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, are you sure to delete your update request, क्या आप अपडेट रिक्वेस्ट डिलीट करने के लिए कंफर्म है? तो हम यहाँ से ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद से आप देख सकते हैं यहाँ पर congratulation you deleted your request successfully, यानी कि हमारा जो अपडेट रिक्वेस्ट है सक्सेसफुल यहाँ से डिलीट हो चुका है। डिलीट करने के बाद से आपका यहाँ से जो है ये अपडेट रिक्वेस्ट डिलीट हो जाएगा और ये डिलीट जब हो जाएगा तो इसको डिलीट करने के बाद से आप दोबारा से जा करके अपना Aadhar Card वहाँ से अपडेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने aadhar update request को कैंसिल कर सकते हैं, यानी कि डिलीट कर सकते हैं।
तो दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो के नीचे comment करके जरूर बताएं और वीडियो को जो है लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर यदि नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको मिल सके। मिलते हैं हम ऐसी ही फिर से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।